Hello students, welcome to my new video. Today we will discuss heterocyclic compounds. जो हमारे सिलेबस में अभी हैं heterocyclic compounds, जैसे Pyrrole दिया हुआ आपके यहाँ, Furan है, Thiophene है और Pyridine है। तो आज उसको उसकी केमिस्ट्री डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगा कि जो जैसे जो ये कंपाउंड्स मैंने अभी नाम लिए, इन कंपाउंड्स के अगर आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर सही बनाते हैं तो इनकी आप केमिकल रिएक्शंस को कर सकते हैं। इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन आप कर सकते हैं, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन आप कर सकते हैं, और इवन ये बेंजीन से मोर रिएक्टिव है या लेस रिएक्टिव है वो भी आप बना सकते हैं। और इसके अलावा बेसिक नेचर है heterocyclic compounds में, अगर आप Pyridine को लें या Pyrrole को लें, nitrogen के पास में लोन पेयर रहता है तो वो लेविस बेस की तरह काम करेगा या बेसिक नेचर उसका होगा। तो दोनों में कौन ज़्यादा होगा कौन कम होगा, या एलिफैटिक एमीन होते हैं, एलिफैटिक एमीन से ये ज़्यादा होंगे या कम होंगे, ये सब आप रेजोनेटिक स्ट्रक्चर को अगर समझते हैं तो आप बहुत सारी रिएक्शंस वगैरह केमिस्ट्री उसकी कर सकते हैं। तो इसी को आज हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं लेता हूँ एक heterocyclic compound Pyrrole. तो Pyrrole का हम सबसे पहले तो आपको ये बताते हैं कि स्ट्रक्चर क्या होता है। मोस्ट ऑफ the students आप सभी जानते हैं Pyrrole का स्ट्रक्चर क्या होता है। Pyrrole से ही हम शुरू करते हैं। ये दिया हुआ आपके यहाँ, क्योंकि Pyrrole है, Furan है, Thiophene है और Pyridine है, ये स्ट्रक्चर आपको दिए हुए हैं। ये है Pyrrole का स्ट्रक्चर। आप देखिए Pyrrole मैंने बना दिया यहाँ पे, ये Pyrrole है, ठीक है। फाइव मेंबर रिंग है, इसमें एक carbon को डिस्प्लेस करके उसकी जगह पर nitrogen लगा हुआ है और एन एच लगा हुआ है। और nitrogen में due to the presence of five electron in its valence orbit, तो one two three four five एक लोन पेयर होगा यहाँ पर, ठीक है। तो पहला काम हम क्या करेंगे, इसके रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना लेंगे। इससे हमें ये पता चल जाएगा क्योंकि there are some positions. देखिए अगर मैं कहूँ कि one two three four five, ठीक है, नंबरिंग हम यहीं से करेंगे। nitrogen hetero atom जो है one two three four five, तो जो इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा वो कहाँ पे अटैक करेगा। जैसे बेंजीन में हम इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन करते हैं या बेंजीन के जो डेरिवेटिव होते हैं उसमें इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन करते हैं, उसमें जिस तरह से ऑर्थो पैरा या मेटा पे हम लोग लगाते हैं, तो उसी तरह से यहाँ कहाँ होगा, टू टू पे होगा, थ्री पे होगा, क्योंकि two equivalent to five, three equivalent to four, okay. तो दो पोजीशन है यहाँ पर, या तो आप टू फाइव में करेंगे या थ्री फोर पे करेंगे। तो कहाँ पे होगा ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर से ही पता चलेगा। तो चलिए इसके हम रेजोनेंस बनाते हैं। देखिए सबसे पहला क्या होगा, देखिए जो nitrogen के पास में लोन पेयर है, वो कैसा लोन पेयर है उसको देखिए, क्या वो प्योर पी ऑर्बिटल के साथ में है या किसी हाइब्रिड ऑर्बिटल के साथ में है। अगर ये nitrogen पे जो लोन पेयर है वो हाइब्रिड ऑर्बिटल में है तो उसको आप रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते हैं, और अगर वो प्योर पी ऑर्बिटल में है तो रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो ये nitrogen के साथ में लोन पेयर है वो लोन पेयर जो है आपके प्योर पी ऑर्बिटल में, क्यों? क्योंकि ये रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करता है, रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करता है। इसमें अगर इसके हाइब्रिड स्टेट की हम बात करें तो one two three three sigma bond है, तो यहाँ पर ये लोन पेयर जो है प्योर लोन पेयर की तरह बिहेव नहीं करेगा, इसको आप काउंट भी नहीं करते, वन टू थ्री इसका जो हाइब्रिड स्टेट है वो एस पी टू ही है, ठीक है ना। ये जो है आपका क्या है, प्योर पी ऑर्बिटल में है। कभी भी याद रखिएगा हाइब्रिड ऑर्बिटल में अगर वो होगा तो फिर वो रेजोनेंस के साथ तो पार्टिसिपेट नहीं करेगा। तो इसके रेजोनेंस कैसे बनाएंगे, देखिए लोन पेयर है, यहीं से शुरुआत होगी। देखिए जो एक लोन पेयर है ये जब रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करेगा तो कुछ इस तरह से शुरुआत होगी। देखिए ये यहां आया, ये नेक्स्ट कार्बन पे शिफ्ट कर जाएगा, ओके। और जो ये लोन पेयर है ये जिस तरह से मूव करेगा आपका, और ये इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को रिंग में बढ़ाएगा, और इसकी वजह से ये बेंजीन के कंपेयर में ज़्यादा रिएक्टिव भी होता है टुवर्ड्स the electrophile. जैसे इसमें इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा तो अगर आप बेंजीन के साथ में इसको कंपेयर करें, बेंजीन में इस तरह से कोई लोन पेयर तो है नहीं, वो कहीं पर्टिकुलर कार्बन पे इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी को एकाएक इस तरह से बढ़ा तो नहीं सकता है। तो ये क्या करते हैं, ये लोन पेयर की वजह से आप जो है रिएक्टिविटी मोर या लेस का पता लगा सकते हो आप। तो ये यहाँ पे आपका पार्टिसिपेट करेगा किसमें, रेजोनेंस में, तो simultaneously pi bond next carbon पे शिफ्ट करेगा। तो आप देखिए क्या बनेगा नेक्स्ट। पहले तो आप रिंग आप पूरा बना लीजिए इस तरह से, ये एन एच है, यहाँ पे ये बना रहेगा, ये हो गया। ये जो लोन पेयर आपको दिखाई दे रहा है ये यहाँ पार्टिसिपेट कर गया, तो यहाँ पे तो आ गया आपका डबल बॉन्ड, ओके। अब nitrogen ने क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन इस कार्बन को दिया होगा, तो एक इलेक्ट्रॉन अगर इस कार्बन को दिया तो एक इलेक्ट्रॉन तो इसी के पास रहा, तो एक पॉजिटिव यहाँ पे आएगा किसका, nitrogen के ऊपर आ जाएगा पॉजिटिव। और यहाँ पे ये डबल बॉन्ड बना है तो ये तो अपनी जगह बना रहेगा, और यहाँ जो है ये पाई बॉन्ड आपका यहाँ शिफ्ट किया तो यहाँ पे आ गया आपका नेगेटिव, ओके। तो ये आपकी पहली रेजोनेंस बन गई है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर जो पहला कैनोनिकल फॉर्म जो है पहला आ गया आपका। तो आप देख रहे हैं कि जो ये Pyrrole है, ये Pyrrole अपने आप में एक न्यूट्रल है स्ट्रक्चर है, क्योंकि इसमें कोई भी चार्ज लिया हुआ नहीं है, तो ये भी न्यूट्रल है। कैसे न्यूट्रल है, वन पॉजिटिव और वन क्या है आपका नेगेटिव है। तो जैसा कि हम बार बार डिस्कस करते हैं किसी न्यूट्रल स्ट्रक्चर के अगर आप रेजोनेंस बनाते हैं तो वो न्यूट्रल ही बनेंगे, अगर आप एनाइन के रेजोनेंस बनाते हैं तो वो एनाइन ही बनेंगे, और अगर आप कैटाइन के रेजोनेंस बनाते हैं तो कैटाइन ही बनाएंगे। और ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। कभी कभी ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस आते हैं और आपको तुरंत उसको बनाना होता है, तो सबसे पहले यही देखा करें उसमें, क्योंकि कभी अधिकतर क्या होता है कि जैसे लेड की कैटाइन का आपको resonating form which one of the following is wrong ऐसा बनाने के लिए आ गया आपको, और किसी एक में किसी एक में जो है वो कैटाइन नहीं है या न्यूट्रल हो गया या एनाइन की तरह का वो दिखाई देता है, तो वो स्ट्रक्चर गलत होगा। ओके, तो ये सबसे पहला यही देखना होता है। जैसे ये दोनों रेजोनेंस हो सकते हैं, इसी से पता चल गया कि ये न्यूट्रल है। फिर आगे देखना है, अगर दो मिल जाते हैं तो फिर आपको आगे को देखना है उसको कैसे है या नहीं है, ठीक है ना। अगर बाय the way ये इसका रेजोनेंस है कि मैं एक ही इसमें केवल नेगेटिव लगाता, पॉजिटिव नहीं लगाता, तो ये तो टोटली क्या हो जाता, रॉन्ग हो जाता। ठीक, now next आपको क्या करना है, जो नेगेटिव चार्ज यहाँ पे आया, देखो ये पॉजिटिव अपनी जगह बना रहेगा, जो नेगेटिव आया है यहाँ पर, इसको आपने क्या करना है, डिलोकलाइज करना है। One form to one place to another place, उसको क्या कर देना है, डिस्प्लेस कर देना। ये यहाँ आएगा तो साइमल्टेनियसली ये नेक्स्ट कार्बन में शिफ्ट करेगा, तो इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आपका नेक्स्ट ये बन जाएगा। देखिए एन एच, ओके, यहाँ पे पॉजिटिव बना रहेगा, यहाँ पे डबल बॉन्ड हो गया और यहाँ आप डबल बॉन्ड आ जाएगा, और यहाँ पे आपका क्या आ गया, नेगेटिव आ गया, ये देख लीजिए। ओके, ठीक है। Now next आपका क्या होगा, देखिए आपको इस तरह से रोटेट करते जाना है। जब आपको जो ये स्ट्रक्चर है कोई रिपीट होने लगे तो समझ लीजिए कि वहां पर आपका क्या हो जाएगा, वो रेजोनेंस कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पे हमारा क्या हो सकता है, देखिए ये जो डबल बॉन्ड है, देखो यहाँ पर जो ये लोन पेयर है, नेगेटिव चार्ज है, वो यहाँ पे इस तरह से आएगा और ये नेक्स्ट कार्बन पे ऐसे शिफ्ट कर जाएगा इधर को, ठीक है। पॉजिटिव अपनी जगह बना रहेगा, हाँ नेगेटिव आपका यहाँ पहुंच जाएगा, तो एक और स्ट्रक्चर बन जाएगा, तो वो इस तरह से बनेगा, एन एच ये हो गया, और यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड आ गया। ओके, इसमें पॉजिटिव बना रहेगा देखिए, क्योंकि ये यहाँ शिफ्ट किया तो ये आया, वो अपनी जगह पर ओरिजिनल पोजीशन ही रही उसकी, और ये ये आ गया, ठीक है। अब नेक्स्ट जो है देखिए क्या नहीं बना है, अब आप उसको देख लेते हैं। अब हम क्या करते हैं, ये जो नेगेटिव है ये यहाँ पे आएगा और ये नेक्स्ट कार्बन पे शिफ्ट करेगा। तो ये स्ट्रक्चर अभी तक नहीं बना है देखिए, तो इसका एक रेजोनेंस और आया, वो ये आ गया ये डबल बॉन्ड यहाँ पर लगा देते हैं, देखिए ये इधर आ जाएगा, डबल बॉन्ड का जो पूरा डिलोकलाइज किया यहाँ आ गया। डबल बॉन्ड को डिलोकलाइज करने के बाद यहाँ पहुंच गए हम, यहाँ पे नेगेटिव यहाँ पे डबल बॉन्ड बना देगा, ये डबल बॉन्ड अपनी जगह पर बना रहेगा और ये पॉजिटिव आ गया, और इस तरीके से जो है एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर और बन गया। ओके, अब आप नेक्स्ट पे देखिए ओरिजिनल स्ट्रक्चर में कैसे आते हैं। देखिए ओरिजिनल जैसे यही स्ट्रक्चर हमारा बन जाएगा किस तरीके से, ये हम इसको लेके आते हैं यहाँ पे, it means यहाँ पे डबल बॉन्ड बन जाएगा, जो ये डबल बॉन्ड है ये अपनी जगह पर वापस आ जाएगा। तो आप देखेंगे यही स्ट्रक्चर आपको मिलेगा। तो ये हो गया इक्विवेलेंट टू इसके, ये आ गया डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड, ये यहाँ आ गया तो ये हो गया, ये अपनी जगह बना हुआ है, यहाँ पर ये आ गया, ठीक है। अब नेगेटिव आपका क्या हो जाएगा, ये पॉजिटिव ये खत्म हो गया, ये नेगेटिव भी खत्म हो गया, ये भी न्यूट्रल, ये भी न्यूट्रल। तो it means अगर ये वन है, first, second, third, fourth and fifth, total five structure इसके बन रहे हैं। ये तो वन है, जो पहले वाला स्ट्रक्चर है वही है ये। तो इस तरीके से कितने स्ट्रक्चर बन गए इसके, पांच रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर टोटल बन रहे हैं। ओके, अब आप देख रहे हैं कि जो आपने पूरे स्ट्रक्चर को अगर आपने देखा होगा तो आपने देखा, देखिए नंबर यहाँ से अगर हम देखें नंबर थ्री पे नेगेटिव आ रहा है, ठीक हो गया। ओके, नंबर टू पे भी नेगेटिव है, ओके, नंबर फोर पे भी नेगेटिव है। अब जरा नंबर फिफ्थ को देखें, यहां भी नेगेटिव है। It means negative सभी जगह पर आ रहा है। तो ये इस तरीके से तो आप देखिए इलेक्ट्रोफाइल को अटैक करेंगे तो कहीं भी अटैक कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसा लेकिन नहीं होगा। देखिए नंबर एक तो पॉइंट मैं बता दूं कि जो फोर और फाइव है वो तो इक्विवेलेंट है, टू और थ्री इक्विवेलेंट है। तो इसको हम ऐसे बोलते हैं कि वो टू पे अटैक करेगा या थ्री पे अटैक करेगा, ऐसे बोलते हैं। तो क्या करना होता है, कहाँ पे वो अटैक करेगा, वो कैसे हमें पता चलेगा। देखिए अब आप क्या करेंगे, लेट मैंने कोई इलेक्ट्रोफाइल ले लिया, अभी कुछ हम पर्टिकुलर कोई भी नहीं ले रहे, मैं ई करके मैं आपको बता देता हूँ, ई पॉजिटिव करके। ध्यान से देखिएगा, लेट कोई इलेक्ट्रोफाइल हमने लिया जिसमें कि क्या चार्ज होगा, बोलिए पॉजिटिव चार्ज होगा, ठीक है। जब आपको कंफ्यूजन होता है कि वो टू पे अटैक करेगा या थ्री पे अटैक करेगा तो आप दोनों जगह उसको अटैक करा दीजिए। अगर उसको आप थ्री पे अटैक करते हैं तो आपका क्या हो जाएगा, ये पाई बॉन्ड जो है, ये पाई बॉन्ड यहाँ पर इस तरह से शिफ्ट होगा और यहाँ पे जो है ये अटैक हो जाएगा, इस तरह से आएगा ये, आप देखेंगे एन एच, ओके, और ये आ गया आपका डबल बॉन्ड अपनी जगह बना रहेगा, ठीक है ना। और यहाँ पर H एक पहले से है, E आ गया यहाँ पर, और यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। देख लीजिए ये पाई बॉन्ड यहाँ पे आया, ठीक है, इससे क्या लग गया आपका E positive, और एक तरह का ये क्या बना आपका सिग्मा कॉम्प्लेक्स बन गया, ठीक है। यहाँ पे nitrogen के साथ में लोन पेयर वगैरह अपनी जगह बना हुआ है, वो कोई दिक्कत नहीं है। अब अगर इसी को हम अटैक कराएं, ये तो किस पे अटैक हुआ, सी थ्री पे, ठीक है, सी थ्री पे। अब इसको हम अटैक कराते हैं सी टू पे, E positive E positive at C two, ये था आपका सी थ्री पे, ठीक है। अब सी टू पे अटैक करेंगे तो क्या होगा, देखिए ये पाई बॉन्ड यहाँ शिफ्ट करेगा टू की तरफ को, ओके, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका कुछ इस तरह का। देखो दोनों को ध्यान से आप समझिएगा, यहीं से इसकी केमिस्ट्री शुरू होती है। डबल बॉन्ड, तो यहाँ पे आपका आ गया, ये यहाँ शिफ्ट कर जाएगा, तो यहाँ पे आपका आ गया H और यहाँ पे आ गया E, और ये आ जाएगा आपका पॉजिटिव चार्ज, ओके। तो अब अगर आप इसके रेजोनेंस बनाइए, देखिए देखिए इसके रेजोनेंस बनाइए और इसके रेजोनेंस बनाइए, ठीक है। इसके अगर आप रेजोनेंस बनाएंगे ना तो आपका क्या होगा, देखिए एक तो आप यहाँ नहीं ले जा सकते, देखो इसको यहाँ नहीं ले जा सकते हैं, ठीक है। इसको आप क्या करेंगे, इसको यहाँ ले जा सकते हैं, ठीक है, और इसको यहाँ ले जा सकते हैं। इसके मैक्सिमम आपके दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आप इसके बना सकते हैं, लेकिन इसके ज्यादा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन सकते हैं क्योंकि आपके पास में स्पेस इसमें ज्यादा मिल जाएगा। जैसे आप इसको यहाँ ले जाएंगे, देखिए ये यहाँ ले जाएंगे तो ये नेक्स्ट पे चले जाएगा एक, फिर उसके बाद क्या हो सकता है, जो यहाँ पे नेगेटिव होगा वो यहाँ पे आ सकता है, ठीक है ना। तो इस तरीके से जो है जो नेगेटिव होगा वो यहाँ आ जाएगा, तो एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर और बन जाएगा। तो जो सी टू पे जब आप अटैक करेंगे तो इसको मैं बना देता हूँ, देखिए इसका मैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना रहा हूँ, देखिए इसको लेकर के हम यहाँ आ जाएंगे तो एक वो लेकिन अनस्टेबल होगा। किस तरह से आप देखेंगे, देखिए ये आपने बना दिया, देखो एन एच, ये डबल बॉन्ड यहाँ आ गया तो यहाँ पर पॉजिटिव आ गया, ठीक है, H और ये आपका आ गया क्या, ई आ गया। तो यहाँ पे अब आप बताइए क्या चार्ज आ गया यहाँ पे, ये ये यहाँ आ गया, यहाँ पे डबल बॉन्ड है, ये तो डबल बॉन्ड बना रहेगा अपनी जगह पर, ठीक है। एक स्ट्रक्चर आपका कुछ इस तरह का बन रहा है, ठीक। तो ऐसा कुछ स्ट्रक्चर आप पहले भी देख रहे थे कि देखिए ये यहाँ पर जैसे एक पोजीशन यहाँ पर बन रही है आपकी, ठीक हो गया, एक इस तरह का कहीं कहीं स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा था कुछ इस तरह का। अब नेक्स्ट अगर हम बनाएं, अब इसके बाद अगर स्ट्रक्चर हम बनाना चाहते हैं इसके बाद अगर बनाना है तो एक स्ट्रक्चर क्या बन सकता है देखिए। अब आप अगर इसको लेके आए, इसको लेके हम अगर इधर आ जाएं, देखो इसको मैं लेके इधर आ जाऊं और यहाँ पर पॉजिटिव आ जाए और इसको लेके मैं आगे को चले जाऊं, ओके। तो लेकिन अब इस अनस्टेबल स्ट्रक्चर बनेंगे आपके। देखिए यहाँ पर कैसे अनस्टेबल स्ट्रक्चर बनने लगेगा। देखो एक तो ये कैटाइन था तो ये ठीक है, लेकिन अब जो स्ट्रक्चर हमारा बनेगा ना वो ये यहाँ शिफ्ट होगा तो यहाँ नेगेटिव आ जाएगा, ठीक है। और अगर मैं इसको यहाँ लेके आऊँ तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका पॉजिटिव आ जाएगा, वो न्यूट्रल बन जाएगा, वो अनस्टेबल स्ट्रक्चर होगा। ओके, देख लीजिए ये पाई बॉन्ड यहाँ आया, यहाँ पर नेगेटिव हो गया, ठीक है। फिर जैसे इसमें एक पॉजिटिव बढ़ा तो आपका ये पाई बॉन्ड यहाँ शिफ्ट किया तो एक ही पॉजिटिव यहाँ रहेगा और एक पॉजिटिव यहाँ भी आ जाएगा। इसको देख लेते हैं एक बार कैसे होगा, कितना अनस्टेबल स्ट्रक्चर बनेगा। देखिए अनस्टेबल स्ट्रक्चर बन जाएगा, वो दो दो पॉजिटिव चार्ज दिखाने लगेगा। देखिए कैसे, एक एन एच ये आ गया, ये यहाँ पे चला गया और यहाँ पर एक ये हो गया, एक पॉजिटिव और आ जाता साइमल्टेनियसली, ये यहाँ आ गया तो एक यहाँ पर एक पॉजिटिव ये आ गया। तो जरा देखिए तो स्ट्रक्चर क्या बना है, किस तरह का स्ट्रक्चर बना है। तो ऐसे स्ट्रक्चर जब डेवलप होने लगेंगे यहाँ पर तो वो थोड़ा सा अनस्टेबल होगा। तो यहाँ पर दो तो बन रहे हैं हमारे, दो तो ये स्ट्रक्चर बन रहे हैं, ये ये दोनों लेकर के, लेकिन यहाँ पर उससे थोड़ा सा ज्यादा बनेंगे आपके, ज्यादा कहने का मतलब थ्री बन जाएंगे। तो पोजीशन नंबर टू पे इलेक्ट्रोफाइल जो अटैक करता है ना वो स्टेबल जो है मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन करेगा, क्योंकि उसमें जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनते हैं उसमें थ्री रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन जाते हैं, लेकिन इसमें टू ही रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनते हैं। तो इस वजह से कार्बन नंबर टू पे जब आप अटैक करेंगे Pyrrole के केस में तो वो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन नंबर टू पे सही माना जाएगा, नंबर थ्री पे नहीं माना जाएगा। इसी तरह से दूसरे स्ट्रक्चर है देखिए, अब सेम इसी तरह के स्ट्रक्चर को मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ। देखो एक है आपका Furan, Furan का स्ट्रक्चर यहाँ पर देखिएगा जरा, ये हो गया, ये हो गया, डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड, ठीक है। Furan में भी इसी तरह से जो है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाना है, केवल जो है आपको क्या करना है, एक जो आपका ये लोन पेयर है ना, ये लोन पेयर तो आपका रहेगा हाइब्रिड ऑर्बिटल में, लेकिन ये लोन पेयर जो है आपका किस में रहेगा, पी ऑर्बिटल में। तो यहाँ से शुरुआत इसी तरह से होगी, ये समझ लीजिए कि ये आ गया आपका। तो सेम ये जो स्ट्रक्चर नंबर टू बना हुआ है, oxygen में पॉजिटिव दिखेगा आपको, बाकी इसी तरह से आप रोटेट करते चले जाएंगे। ओके, तो कहीं पर कोई डिफरेंस नहीं है। हाइड्रोजन की जगह पर आप समझ लीजिए कि ये लोन पेयर दिखेगा आपको, बाकी कुछ भी नहीं चेंज करना आपको, ठीक हो गया। तो इस पे भी जो अटैक होगा, इलेक्ट्रोफाइल जो अटैक करेगा एट सी टू पे ही होगा।
इसमें Furan में भी, क्योंकि सेम उस पर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर सेम है। अटैक करने के बाद सी टू पोजीशन पे ही स्टेबल जो है क्या बनेगा आपका कंपाउंड बनेगा। इसी तरह से मैं Thiophene की बात करूं, देखो Thiophene का स्ट्रक्चर भी बना देगा। देखिए Thiophene है ये, Thiophene, थायो माने क्या होता है, sulfur, तो ये आ गया एस एच होगा, तो ये आ गया, ये आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर एक आपका ये रहेगा, ये Thiophene, तो ये एस एच इसमें ये कर देते हैं, वन टू हो गया, थ्री आ गया, यहाँ पर आ जाएगा आपका एस, ये हो गया Furan की जगह ये आ गया आपका, ठीक है। तो इस तरह से आपकी कितने स्ट्रक्चर बन गए, ये भी है आपके सिलेबस में दिया हुआ है Furan में। तो ये आपका सेम इसी तरह से आ गया, ये आ जाएगा यहाँ, ठीक हो गया। जब ये यहाँ आ गया तो आपके क्या हो गया, ये यहाँ आ जाएगा सेम इसी तरह से oxygen के लोन पेयर जिस तरह से यहाँ आए, sulfur के लोन पेयर यहाँ आए, तो आपके Pyrrole की तरह ही इसके भी स्ट्रक्चर बनेंगे। और जो इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा वो एट कहाँ पर अटैक करेगा, सी टू पे अटैक करेगा। क्लियर हो गया ना। अब इसी में दूसरी चीज भी आप देख लीजिए, देखिए सी टू पे क्यों हो रहा है, देखिए ध्यान से देखिएगा, एक और आप समझ सकते हैं दूसरे तरीके से, क्योंकि nitrogen में जो हेटेरो एटम है, nitrogen है, जैसे Furan में oxygen है, Thiophene में sulfur है, तो इनके पास में एक एक लोन पेयर है। एक एक लोन पेयर कहने का मीन्स जो रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है, मैं ये दो लोन पेयर को नहीं शो कर रहा हूँ, जो लोन पेयर किसके साथ में पार्टिसिपेट कर रहा है, रेजोनेंस के साथ में। जैसे इसमें भी एक लोन पेयर रेजोनेंस के साथ में पार्टिसिपेट करेगा, इसमें भी एक लोन पेयर रेजोनेंस के साथ में पार्टिसिपेट करेगा। तो जब सी टू पे इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा तो ये समझ लीजिए कि उसके बगल में ही लोन पेयर है, जो इलेक्ट्रॉन डेंस पार्ट है उसके बगल में ही है। तो इस वजह से आपको ये लर्न करने में सहूलियत रहेगी, आसानी रहेगी कि इलेक्ट्रोफाइल को इलेक्ट्रॉन चाहिए तो जहां पर इलेक्ट्रॉन है उसके बगल में ही वो जुड़ेगा। तो इस वजह से आपका क्या आ जाएगा, सी टू पे वो जुड़ेगा। देखिए सी टू पे बगल में इलेक्ट्रॉन है, सी टू पे इसमें भी नंबरिंग इसी तरह से आपको one two three four five, ठीक है। oxygen के पास लोन पेयर है तो बगल में जुड़ जाएगा इलेक्ट्रोफाइल, sulfur के पास में लोन पेयर है तो बगल में जुड़ जाएगा। आप चाहे इधर का बगल ले लें, इधर साइड टू फाइव कोई भी ले लीजिए, टू फाइव, इसमें भी नंबरिंग इसी तरह से one two three four and five, ठीक। लेकिन जब हम स्ट्रक्चर में आते हैं Pyridine के, तो Pyridine में थोड़ा सा चेंज होगा। देखिए Pyridine एक तो हमारा क्या है, सिक्स मेंबर्ड रिंग है, तो सिक्स मेंबर्ड रिंग में क्या चेंज होता है उसको देखिए आप। मैं आता हूँ अब आपके Pyridine के स्ट्रक्चर में। देखिए Pyridine में नंबर एक तो जो nitrogen के पास में कितने लोन पेयर हैं ये आपको ध्यान में रखना है। देखिए कितने लोन पेयर होते होंगे बताइए। जैसे Furan में, Furan में तो oxygen के पास में कितने लोन पेयर हैं, दो लोन पेयर हैं। लेकिन nitrogen जब Pyridine के साथ में होगा इस तरह से, nitrogen है, तो इसमें जो है क्योंकि यहीं से डबल बॉन्ड होगा, अल्टरनेट डबल बॉन्ड होगा, तो इसमें एक लोन पेयर होगा। लेकिन इस लोन पेयर की खासियत क्या है देखिए कि क्या ये रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करेगा, क्योंकि रेजोनेंस में इसलिए पार्टिसिपेट नहीं करेगा, ये रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करेगा क्योंकि ये किसमें होगा आपके वन टू थ्री, ये एस पी टू ऑर्बिटल में होगा, S P two hybrid orbital, S P two hybrid orbital, तो ये रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करता है। ठीक है, तो रेजोनेंस में आप इसी तरह से रेजोनेंस इसके बनाते चले जाएंगे, यहाँ से ये जैसे बेंजीन में हम लोग बनाते हैं अल्टरनेट में, ठीक है ना। तो यहाँ पे होगा क्या देखो, ये जो आपका लोन पेयर है क्योंकि ये हाइब्रिड ऑर्बिटल में है तो ये डोनेशन के लिए लेकिन अवेलेबल है। किसके लिए? डोनेशन के लिए अवेलेबल है। किसको डोनेट देने के लिए? किसी एसिड, अगर इसके पास में कोई प्रोटोनेशन के लिए H positive आ जाए, H positive अगर इससे अटैक करेगा तो आसानी से उससे ये क्या कर सकता है, जुड़ सकता है। ओके, यानी कि ये प्रोटोनेट हो सकता है। अब आपके जो पाई, अभी Pyrrole आपने पढ़ा था, Pyrrole में क्या था देखिए, ध्यान से देखिएगा, Pyrrole में जो ये लोन पेयर है, Pyrrole में जो लोन पेयर है वो आपका कहाँ पार्टिसिपेट कर रहा था, रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा था। ये रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करता है, तो it means ये देने के लिए अवेलेबल है, ये नहीं अवेलेबल है। That's why जो Pyridine है, this one is more basic and this one is less basic. पहले तो ये क्लियर कर लीजिएगा, ओके। और जब आप इसके रेजोनेंस बनाते हैं तो रेजोनेंस किस तरह से बनाएंगे, क्योंकि nitrogen कार्बन ये लगे हुए हैं इसमें, तो nitrogen क्या होता है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। तो इसमें जो delocalization वगैरह शो करेंगे ना, वो कुछ यहाँ से शो करेंगे आप, ये यहाँ शिफ्ट करेगा, देखिए ये यहाँ शिफ्ट करेगा, इस तरह से आपको शो करना पड़ेगा। देखो इसके रेजोनेंस अगर हम बनाते हैं, देखिए मैं Pyridine के यहाँ पर एक बार रेजोनेंस बनाने लग जाता हूँ। देखिए एन, ये हो गया double bond, double bond, double bond, ठीक है। पहला रेजो ये यहाँ शिफ्ट करेगा, देखिए इस तरह से इसको बनाते हैं तो ये आ जाएगा हमारा क्या, अगर ये यहाँ शिफ्ट करेगा तो इसमें ये यहाँ शिफ्ट करेगा तो यहाँ पर पॉजिटिव आएगा, तो इसको यहाँ शिफ्ट कर देंगे हम, तो इस तरह का एक बना देते हैं। यहाँ पर आ गया पॉजिटिव चार्ज और ये डबल बॉन्ड, यहाँ पर आपका nitrogen, ये आपका नेगेटिव और यहाँ पे डबल बॉन्ड है। आप देख लीजिए ये बना एक, ओके। क्या आया देखिए, लो जो ये पाई बॉन्ड है वो किसकी तरफ शिफ्ट किया, nitrogen की तरफ। nitrogen में क्या आ गया आपका नेगेटिव, तो जैसे ये यहाँ पे आपका पॉजिटिव आता, पॉजिटिव आने में ऊपर से एक पाई बॉन्ड यहाँ शिफ्ट कर दिया, एक तो ये बना दिया, ठीक है ना। फिर उसके बाद आपने क्या करना है, नेक्स्ट पे अब एक एक करके आप इसको शिफ्ट करेंगे, एक यहाँ आ जाएगा तो यहाँ पर पॉजिटिव आ जाएगा, ओके।
ये आ गया आपका नेगेटिव, यहाँ पे पॉजिटिव आ गया, ओके, ये डबल आ गया, ये डबल बॉन्ड आ गया, इस तरह से बन गया, ठीक है। देख लीजिए क्या किया, पाई बॉन्ड यहाँ शिफ्ट किया, ऑर्थो पे एक समझ लीजिए कि इसके nitrogen के ठीक बगल में समझ लीजिए, यहाँ पर क्या आ गया आपका पॉजिटिव आया, तो ये पाई बॉन्ड यहाँ शिफ्ट किया तो पॉजिटिव यहाँ आ गया, फिर नेक्स्ट वाले में ये यहाँ शिफ्ट किया तो पॉजिटिव यहाँ आ गया। अब इसके बाद नेक्स्ट और बनाते देखिए, इसके बाद अगर इसके रेजोनेंस बनाओगे आप तो अब आपकी क्या करना, देखो अगल बगल में तो यहाँ पर क्या आ गए हैं आपके प्लस और माइनस आ गए हैं यहाँ पर, ठीक है ना। अब इसको कैसे हमने आगे को शिफ्ट करना, देखिए ये यहाँ आएगा, देखिए ये यहाँ शिफ्ट करेगा तो ये नेक्स्ट पे यहाँ पे शिफ्ट कर गया, तो इस तरीके से एक क्या बन गया आपका, एक रेजोनेंस ऐसा आ गया। एन डबल बॉन्ड यहाँ पे नेगेटिव, ओके, ये अपनी जगह बना रहेगा और यहाँ पर पॉजिटिव आ गया, ओके। फिर एक बार और करते हैं, देखिए ये यहाँ शिफ्ट कर गया और ये यहाँ शिफ्ट कर गया, तो एक रेजोनेंस और आ गया। देखिए कितना इंटरेस्टिंग है, एक रेजोनेंस और आ गया इसका, तो ये बन गया, ओके, डबल बॉन्ड डबल, ये आ गया, यहाँ पर पॉजिटिव आ गया, ठीक। तो इतने मैंने रेजोनेंस आपके बना दिए इसमें, ठीक है। nitrogen के साथ में एक लोन पेयर अपनी जगह बाहर की तरफ बना रहेगा, जो कि S P two hybrid orbital में होगा, वो रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करेगा, ये आपको ध्यान में रखना। कहीं पर भी ये अपनी जगह बना है, देखिए एक लोन पेयर, ये लोन पेयर पार्टिसिपेट नहीं करेगा। जो अंदर की तरफ जो दो आपको इलेक्ट्रॉन दिखाई दे रहे हैं वो पाई बॉन्ड शिफ्ट किया हुआ है, ओके। अब आप ये देखेंगे, जब इन स्ट्रक्चर्स को आप देखिए तो अगर आप nitrogen को नंबर वन लेकर के number one two three four five और सिक्स, तो आप देख रहे हैं कि फोर पे पॉजिटिव है, सिक्स पे पॉजिटिव है, ओके, और कहाँ पे पॉजिटिव है, यहाँ पे देखो सिक्स पे पॉजिटिव है। इसी तरह से और भी स्ट्रक्चर आपके बन सकते हैं। ये यहाँ आ गया तो यहाँ पर भी हमारा देखिए, और अगर सिक्स पे पॉजिटिव है, सिक्स पे पॉजिटिव है तो इसका मैंने टू पे भी पॉजिटिव आ सकता है, ओके, टू पे भी पॉजिटिव आ सकता है। जब आपका पाई बॉन्ड यहाँ शिफ्ट किया, अगर मैं इसको इलेक्ट्रॉन को यहाँ शिफ्ट नहीं, ये देखिए ये यहाँ शिफ्ट किया तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी कम हो रही है, एक स्ट्रक्चर और बन सकता है इसमें जिसमें कि टू पे क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। जब सिक्स में पॉजिटिव है तो टू पे भी पॉजिटिव आएगा, ओके। तो it means जो nitrogen के बगल में है, देखिए nitrogen के बगल में, ये nitrogen के बगल में जो आपके carbon है, क्योंकि nitrogen में आपका nitrogen इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींच रहा है, तो वो इधर साइड चाहे तो वो टू वाले कार्बन से खींचे या सिक्स वाले कार्बन से, ठीक है। तो जैसे आप nitrogen जब Pyrrole में था ये तो दे रहा था, ठीक है, लेकिन Pyridine का nitrogen अगल बगल से इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींच रहा है, तो it means जो बगल के जो हैं, ये जो कार्बन है, ये वाले जो कार्बन है टू और सिक्स, ये कार्बन जो है, ये कार्बन जो है इलेक्ट्रॉनों की कमी वाले कार्बन होंगे। क्या होंगे? इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कार्बन होंगे। It means electrophile इन पे तो अटैक नहीं कर सकता है। अब ध्यान से आपको समझना है, देखिए क्या हुआ है, शुरुआत से ही पता चल जाएगा आपको कि Pyrrole में तो लोन पेयर जो था वो रिंग में दिया गया, वो कार्बन की तरफ को गया, लेकिन Pyridine में nitrogen ने इलेक्ट्रॉनों को कार्बन की तरफ से लिया है। It means उसमें इलेक्ट्रॉनों की डेफिशिएंसी हो गई है कार्बन नंबर जस्ट जो बगल में है उसके, it means number two और नंबर सिक्स, तो इसमें तो वो अटैक नहीं करेगा। फिर आप देख रहे हैं फोर में भी जो है आपका क्या है, पॉजिटिव है, लेकिन अगर आप इसके पूरे रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर को देखेंगे तो नंबर थ्री और नंबर फाइव में आपको पॉजिटिव नहीं दिखेगा। देखो नंबर थ्री पे आपका यहाँ देखिए नेगेटिव आ रहा है, नंबर फाइव पे भी नेगेटिव आ रहा है, तो it means Pyridine में जो इलेक्ट्रोफाइल अटैक करेगा वो कार्बन नंबर थ्री पे या कहें कार्बन नंबर फाइव पे अटैक करेगा। ओके, जैसा हमने यहां देखा था Pyrrole, furan, Thiophene के केस में, उसमें क्या हो रहा था, कार्बन नंबर टू पे अटैक हो रहा था या कार्बन नंबर फाइव, इधर वाला क्या था आपका कार्बन नंबर। यहाँ अभी एक चीज और आपको बताएं, ये देखिए ये पोजीशन नंबर मैंने नंबर दिए हुए देखिए नंबर थ्री और नंबर फाइव, ये दोनों को मैंने बोला सी थ्री और सी फाइव। और यहाँ पर क्या हो रहा देखिए, जब हमने नंबरिंग करी थी तो one two three four five, तो ये टू और ये फाइव, तो सी टू सी फाइव, यहाँ भी यही हो रहा था, ठीक है ना, सी टू, लेकिन सी टू और सी फाइव अगल बगल वाले थे, ठीक है, लेकिन यहाँ पर अगल बगल वाले में अटैक नहीं करेगा, ये आपको ध्यान देना। यहाँ पर ये थ्री फाइव ये है, ओके। तो ऐसे एक तो कुछ क्वेश्चंस आपके ऐसे बन जाएंगे। इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के बारे में मैंने बताया आपको, तो इन इस पूरे चैप्टर की जो मेन रिएक्शन है वो इन्हीं पर बेस्ड है अधिकतर, ठीक है। और एक बेसिसिटी का मैंने तरीका आपको बता दिया कि Pyrrole जो है वो आपका क्या रहेगा, लेस बेसिक रहेगा, और Pyridine जो है मोर बेसिक रहेगा। क्यों? ये आपके जो लोन पेयर हैं किसको देने के लिए अवेलेबल हैं, किसी एसिड को दे सकते हैं। लेकिन आप Pyridine को जो आपके एलिफेटिक एमीन होते हैं उससे आपको जो है ज्यादा नहीं मानना है इसको, उससे कम होते हैं। कैसे देखिए, C H three N H two है, इस पे लोन पेयर है, इसका प्लस आई इफेक्ट होगा, तो ये लोन पेयर आसानी से और भी बेटर तरीके से दिए जा सकते हैं। तो it means अगर तीन को हम ऑर्डर करना चाहें, इन तीनों को, एक Pyridine है, एक एलिफेटिक एमीन में C H three N H two को ले लेता हूं और एक Pyrrole को, तो सबसे ज्यादा कौन होगा? C H three N H two सबसे ज्यादा बेसिक होगा। ओके, दूसरे नंबर में आएगा Pyridine, और सबसे कम होगा कौन? सबसे कम कौन होगा? Pyrrole. तो ये आपको ध्यान देना है, ये बहुत बार पूछा जाता है कंपटीशन पे कि which one of the following is more basic, which one of the following is less basic या which one is the correct order, तो आपको ये ध्यान में रखना है। ओके, तो इसको देखिएगा आप लोग। Now see you in next video. Okay, thank you very much.